हेलो फ्रेंड्स, चलिए हम आज इस तरह का Doormat बनाना सीखेंगे, जो बनाने में बिल्कुल इजी है। तो ये देखिए, ये छः पत्तियों का बैलून्स वाला Doormat बनके कंप्लीट है। आप इसे किसी भी तरह से यूज कर सकते हैं, जैसे कि आप thalposh की जगह या Doormat की जगह या tablemat की जगह किसी भी तरह से यूज कर सकते हैं। तो देखिए, काफ़ी सुंदर हमारा बनके काफ़ी बड़ा छः पत्तियों का कंप्लीट हुआ है ये। तो आइए इसे बनाना सीखते हैं, किस तरह से हमने बनाना है। तो आइए शुरू करते हैं बनाना इसको। तो चलिए फ्रेंड्स, सीखते हैं एक नए डिज़ाइन का Doormat, जिसके लिए मैंने यहाँ पे तीन कलर लिए हुए हैं। आप अपनी पसंद का कोई भी इसमें कलर ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने ये तीनों कलर की वूल को फोल्ड किया है। आप इसे पुरानी चुन्नी और साड़ी से भी बना सकते हैं। इसके लिए मैंने ये देखिए नौ नंबर सिलाई ली हुई है। इसी से मैं आपको बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही सुंदर सा एक नए डिज़ाइन का Doormat बनाना सिखाएँगे, जो बनाने में बिल्कुल ईजी है। तो प्लीज़ आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपके पास हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो चलिए सबसे पहले हम फंदा डालेंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से फंदा भी आपको बताएंगे। तो यहाँ पे मैं अपना चौदह फंदा डालूंगी इस तरह से। ये देखिए, आप इसे पुरानी चुन्नी और साड़ी में भी इजी तरीके से बना सकते हैं। अब ये मैं आपको वूल में बता रही हूँ, तो आप इसे किसी भी तरह से यूज कर सकते हैं, जैसे कि Doormat की जगह या tablemat की जगह या पूजा आसन की तरह या thalposh की जगह, कैसे भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए, मैं यहाँ पे चौदह फंदे ले लेती हूँ, उसके बाद आपको तो चौदह फंदे ले लिए हैं। अब ये देखिए, यहाँ से हम इस तरह से इसको पूरी सिलाई को बना लेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ये ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। और इधर से भी हम ऐसे ही इसको बन लेंगे। अगर आपके पास वूल मोटी है तो आप सिंगल वूल से भी इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने इधर से भी बुन लिए हैं।
अब ये देखिए, हम पहले फंदे को उतारेंगे और धागा अपनी तरफ़ घुमाएँगे और यहाँ पे लास्ट के दो दो फंदे छोड़ेंगे। तो देखिए, लास्ट के मैंने दो फंदा छोड़ दिया है और यहीं से अपना टर्न करेंगे। दो दो करके हमने ये बारह फंदे अपने छोड़ लेने हैं ऐसे ही। पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी तरफ़ घुमाएँगे और सभी फंदों को उल्टा उल्टा बनाते हुए लास्ट के फिर से दो फंदे छोड़ेंगे। ये देखिए तो यहाँ पे चार फंदे मैंने छोड़ लिए हैं। इसी तरह से मैं और बाकी के फंदे भी छोड़ लेती हूँ। चौदह फंदे डाली हूँ, बारह फंदे छोड़ लेती हूँ, उसके बाद आपको फिर से दिखाते हैं। हर बार हमने ऐसे ही उल्टे उल्टे बनाते हुए जाना है। पहले फंदे को उतारेंगे और धागा अपनी तरफ़ करेंगे, क्योंकि यहाँ पे अच्छे से हमारा चोटी की तरह फिनिशिंग के साथ हमारा बनता चला है। दो दो करके हमारे यहाँ पे छह फंदे छूट गए हैं। ये देखिए, दो, चार, छः छह फंदे और छोड़ लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दो, चार, छः, आठ, दस, बारह बारह फंदे छोड़ लिए हैं। यहीं से हम वापस हो जाएँगे। ये देखिए, इस तरह से। अब ये देखिए, हम सभी फंदों को धागा अपनी तरफ़ घुमाएँगे और जो फंदे मैंने छोड़े हैं दो दो करके सभी को मैं पूरी सिलाई को बना लूँगी इस तरह से। तो यहाँ पे मुझे तीन पत्तियाँ ब्लैक से बनानी है और बाकी की पत्तियाँ अपना ये ब्राउन कलर से बनानी है। ये देखिए, अब हमने पूरी सिलाई को बना लिया है। अब यहीं से हम अपना इसमें दूसरा कलर ऐड करेंगे इस तरह से। ये देखिए, सेम तरीके से हम इसमें अपनी पाँच पत्तियाँ बना के कंप्लीट करेंगे। हर पत्ती हमने ऐसे ही बनानी है जैसे मैंने आपको ये बताई हुई है।
ये देखिए, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी तरफ़ घुमाएँगे, फिर से हम लास्ट के दो फंदे छोड़ेंगे। ऐसे ही मैं पूरा अपना पाँच पत्तियाँ यहाँ बना लेती हूँ, उसके आगे आपको फिर दिखाएँगे। बिल्कुल सिंपल सा और इजी सा तरीका है आपका बनाने का। ये देखिए तो आइए मैं कर लेती हूँ पाँच पत्तियाँ बना के इसी तरह से जैसे मैंने आपको ये ब्लैक बताई है सेम तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने पाँच पत्तियाँ बना ली हैं इस तरह से। अब ये देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे चौदह फंदे हैं और चौदह फंदे भी मैं इस साइड भी अपना ऐसे ही उठा लूँगी। तो आप चाहें तो ब्लैक से भी उठा सकते हैं। यहाँ पे हम अपने चौदह फंदे इस तरह से इस धागे से उठा लेंगे। एक, दो, ब्लैक से भी आप उठा सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे आप उस तरह से फंदे उठा लें कोई भी कलर से, क्योंकि मैं उल्टी तरफ़ से आऊँगी तो ये ब्लैक भी इसी धागे से इसी कलर से मैं बना लूँगी। तो तीन हो चुके हैं, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। और ये लास्ट हम यहाँ पे चौदह फंदा उठा लिए। ये देखिए इस तरह से अच्छे से हमारे फिनिशिंग के साथ फंदे उठ चुके हैं। अब ये देखिए यहाँ से हम यहाँ पे हमारे चौदह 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 फंदे, अट्ठाईस फंदे यहाँ पे हो चुके हैं अब। अब सभी को हम पूरी सिलाई को इसी कलर से, ये चौदह फंदे ये ब्लैक वाले, ये भी हम इसी कलर से उल्टी तरफ़ से बना लेंगे। आप चाहें तो ब्लैक से भी उठा सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे आप उस तरह से यहाँ से फंदे ले सकते हैं कोई भी कलर से। ये देखिए अब ये ब्लैक भी हम इसी धागे से बना लेंगे।
इसको बनाना बिल्कुल इजी है और आप इसे किसी भी तरह से यूज कर सकते हैं। काफ़ी सुंदर लगता है बनने के बाद। ये देखिए इस तरह से। अब हमने क्या करना है, हम पूरी सिलाई को इसी तरह से बना लेंगे। ये देखिए सीधी सिलाई को पूरा ऐसे ही बनाएंगे। जब हम उल्टी तरफ आएंगे तो वो हम दोनों साइड से अपना फंदा घटाते हुए इसको बनाते हुए चलेंगे। तो देखिए सीधी सिलाई मैंने बना ली है। यहाँ पे फंदे उठाने के बाद एक सिलाई हमारी बन चुकी है। अब ये देखिए हम अपना दोनों साइड से फंदा घटाना शुरू करेंगे। ये हम उल्टी तरफ से और हर सिलाई पे अपना फंदा घटाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक फंदा कम कर दिया है। आगे के फंदे सभी उल्टे उल्टे बुनेंगे और लास्ट में भी हम दो का एक करेंगे। तो यानी कि हम दोनों साइड से अपना फंदा घटाते हुए इसको बनाएंगे। और इसके बाद मैंने एक सिलाई बना ली है। बाकी की सिलाइयों पे सभी पे हम उल्टी साइड से फंदा घटाएंगे हर बार। सीधी सिलाई को ऐसे ही बुनेंगे, उल्टी तरफ आएंगे तो दोनों साइड से फंदा हम घटाएंगे। ये देखिए यहाँ पे भी हम दो का एक कर देते हैं इस तरह से। तो एक फंदा इस साइड घट गया है और एक फंदा ही मैंने इस साइड घटा लिया है। आ गई हूँ सीधी सिलाई पे। तो सीधी सिलाई को क्या करेंगे, ऐसे ही बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। फिर हमने उल्टी साइड से ब्लैक लगाना है। दो दो सिलाइयों का हम अपना ये बनाएंगे। दो सिलाई हो चुकी हैं, यानी कि दोनों तरफ की चार सिलाइयाँ। प्लीज़ आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपके पास हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंच सकें। तो मैंने सीधी सिलाई को बना लिया। ये देखिए इस तरह से आ गई हूँ उल्टी सिलाई पे। तो उल्टी सिलाई पे देखिए फिर से हम दो का एक बनाएंगे और हम यहाँ पे अपना इस तरह से ब्लैक को ऐड करेंगे। ये देखिए दो का एक कर दिया। आगे के फंदे बनाएंगे, लास्ट के फिर से दो फंदे कम कर देंगे ब्लैक से भी। ऐसे ही हम बनाते हुए इसको सभी फंदों को घटा लेंगे दोनों साइड से। और दो दो सिलाइयाँ हम हर कलर से बनाएंगे, जैसे कि दो सिलाइयाँ ब्लैक से, दो सिलाइयाँ इस कलर से, ऐसे बना के कंप्लीट करते हैं।
उसके आगे मैं आपको फिर दिखाती हूँ। तो चलिए, ये देखिए, यहाँ पे भी हम लास्ट में दो का एक करेंगे। ये देखिए, इस तरह से। तो अब यहाँ पे चार फंदे हमारे कम हो चुके हैं। सीधी सिलाई में हमने कुछ नहीं करना है, इसको हम ऐसे ही बनाएँगे। तो चलिए बना लेती हूँ थोड़ा सा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अभी चार फंदे बाकी हैं हमारे, सभी फंदे घट चुके हैं। और यहाँ पे हमारी पत्ती भी ये बनके कंप्लीट है। दोनों साइड से मैंने ऐसे ही हर बार फंदा घटाया हुआ है। ये देखिए, इस तरह से दो का एक कर दिया और आगे भी हम दो का एक कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब लास्ट में हम यहाँ पे सीधी साइड से अपना दो का एक कर देते हैं इस तरह से। और यहीं पे हम धागे को कट करेंगे और यहीं पे नॉट लगा देंगे इस तरह से। ये देखिए, काफ़ी अच्छे से हमारी ये फिनिशिंग के साथ पत्ती बन के आई है। ये देखिए, इसी तरह की मैं अपनी यहाँ पे छह पत्तियाँ बना लेती हूँ। तीन पत्तियाँ मुझे इसी कलर से बनानी है, क्योंकि वाइट में भी मुझे ब्लैक ही लगाना है। सेम तरीका रहेगा बनाने का, जैसे मैंने ये बनाई है, सेम तरीके से बाकी पट्टियों को बनाऊँगी। तो तीन इस कलर की बनानी है और तीन कलर ही इसकी बनानी है, जिसमें हम अपना वाइट लगाएँगे और ब्लैक यही रहेगा और वाइट को लगाएँगे, यानी कि तीन कलर से। तो चलिए मैं बना लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने बना ली है दो, तीन, चार, पाँच, छ। तो यहाँ पे ये देखिए आप देख सकते हैं तीन पत्तियाँ इस कलर से और तीन पत्तियाँ इस कलर से। तो आइए हम इनको किस तरह से सिलाई करेंगे वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरह से हम हल्का सा हमने सिलने के वक्त अपना पत्ती को थोड़ा सा खींच लेना है ताकि आपके ये ये tablemat की फिटिंग अच्छे से आ चुके। कई बार होता है कि सिलने में थोड़ी दिक्कत हो जाती है तो आपको जब भी सिलाई करनी है तो हल्का सा पत्ती को इस तरह से खींच लेना है। ये देखिए तो एक पत्ती को हम इस तरह से रखेंगे और दूसरी को हम इस तरह से, ये देखिए, क्योंकि अच्छे से हमारी ये छह पत्तियाँ तभी हम थोड़ा सा हल्का सा इसको खींच करके करते हैं तो अच्छे से ये हमारी पत्तियाँ आ जाती हैं।
ये देखिए देखिए अच्छे से आपको पूरा क्लियर दिख नहीं रहा है। इस तरह से सभी पत्तियों को अब हम उल्टा करेंगे और उल्टा करने के बाद हम इनकी सिलाई करेंगे। तो छयों पत्ती को मैंने रख लिया है अच्छे से और बहुत ही अच्छे से इनकी यहाँ पे इस धागे को हम लास्ट में कट कर देंगे। बहुत प्यारा सा हमारा ये Doormat, tablemat बनके कंप्लीट हुआ है। तो देखिए मैं यहाँ पे सभी पत्तियों को इस तरह से उल्टा उल्टा कर लूँगी। सिलते वक्त हमने थोड़ा सा हल्की को, पत्ती को, सॉरी खींच लेना है क्योंकि अच्छे से इसकी हमारी छयों पत्ती फिटिंग के साथ आ जाती है। कई बार ऐसा होता है कि किसी में पांच पत्तियां ही आ, आती हैं, तो आपको जब भी सिलाई करनी है तो आप हल्का सा इस तरह से पत्ती को खींच लें। ये देखिए, कोई भी धागा लेके आप ऐसे सिलाई कर लें। ब्लैक को ब्लैक से मिलाना है और वाइट को इस दूसरे कलर से मिला देना है। ऐसे हम सभी पत्तियों को सिल लेंगे। ये देखिए, आप इसे पुरानी चुन्नी और साड़ी से आराम से बना सकते हैं। सिलने में भी बिल्कुल आसानी है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। ये देखिए इस तरह से। अब यहीं से इसी धागे से हम इसमें अपना दूसरी पत्ती को जॉइंट कर लेंगे ऐसे। इसी तरह से आपको धागा लंबा सा डाल लेना है और एक ही धागे से आपको अच्छे से सिलाई कर लेनी है। तो चलिए मैं सिल लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये सिल के कंप्लीट है इस तरह से। ये देखिए, बहुत ही काफ़ी बड़ा और बहुत ही प्यारा सा हमारा ये tablemat बनके कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए, किसी भी तरह से आपको इसको यूज़ कर सकते हैं। आपने जब भी सिलाई करनी है तो पत्तियों को इसी तरह से खींच लेना है।